नमस्कार दोस्तों स्वागत है अप सब का हमारे यूटूब चैनल खुसबू टेक में तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगी कमेंट का कुछ सेटिंग जो आप अपना चैनल पर कर लेते हैं तो आपके लिए काफी हैलफूल रहेगी जैसे कि कुछ लोग अपना चैनल पर अल कमेंट अलाव करना चाहते हैं मतलब कि कोई भी लोग उनके चैनल पर अगर कमेंट करेंगे तो उनको तुरंत दिखाई देगा तुरंत वो कमेंट पढ़ेंगे और उनका रिप्लाइद दे सकते हैं इसके अलाबा कुछ लोग बोलते ना हमारा ओडियंस देख पाए इससे क्या होता कि लोग अगर आपका चैनल पर खराब कमेंट्स कर देता है तो आप कहीं ने कहीं डिमोंटिवेट हो जाते हैं आपको वीडियो बनाने की मन नहीं करता है तो इसका एक सेटिंग होता है आप अपना चैनल पर अगर यह पर तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और इससे पहले अगर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को आउन करें ताकि आने वाली हर वीडियो का अब्रेट आपको मिलती रहे तो आप मैं आपको यह मुबाइल के स्क्रूइन में सार उसके बाद आपको थ्री डाट पे क्लिक करना है थ्री डाट पे क्लिक करने के बाद आपको इसको डेक्स्टप साइड में कर लेना है क्योंकि डेक्स्टप साइड से हम यह सेटिंग कर सकते हैं उसके बाद आपको यहाँ पर अपना लोगों पर साइड में देखने को है उसके關係 करने के बाद यहां पर देखिए कस्टूमाइज चैनल करके एक वाया यहां और दूसरा मैनेज वीडियो करके शुटन रहा है तो आपको पार देखिए क्लिक करने के बाद यहां पर देखिए ले आउड मेन्डि़ basic info करके option दिखा रहा है तो आपको यहां पर कुछ भी touch नहीं करना है बस आपको यहां पर जूम करके मैं दिखा देते हूं आपको यहां पर नीचे आना है सबसे last में left hand side में तो देखें यहां पर एक setting का option आपको देखने को मिल रहा है और नीचे भी एक option है तो उपर setting वाला option पे आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद देखिए ये वाला खुल के आजाएगा आपके सामने में उसके बाद setting करके दिखा रहा है और यहां पे देखिए first में general है channel है upload defaults है पर्मिशन है, community है, agreements है तो आपको simple upload default पे क्लिक करना है upload default पे क्लिक करने के बाद यहां पे देखिए basic info है और यहां पे advanced setting दिखा रहा है अगर आपका channel monetize है तो यहां पे monetization करके option दिखाएगा तो आपको यहां पे beach वाला option पे क्लिक करना है advance setting पे, advance setting पे click करने के बाद यहां पे देखिए एक allow automatic chapter करके option आ रहा है उसके बाद आप नीचे देखेंगे, इसको आपको scroll करके इस तर नीचे ले जाना है नीचे ले जाने के बाद देखिए comment करके option आ रहा है और यहां पे first में देखिए allow all comments करके लिखा हुआ है उसके बाद देखिए hold potentially inappropriate comment for review मतलब कि जो भी inappropriate comment है वो hold किया जाएगा review के लिए जाता है तो आप यहाँ पर second option पर टीक होगा तो आप यहाँ पर अगर all comment allow करना चाहते तो यहाँ पर first option पर click कर दें ताकि आपके अगर चैनल पर कोई भी कुछ भी comment करता है तो आपके पास कोई comment आजाएगा यहाँ फिर second option पर करेंगे तो जो भी खराब comment होगा वो नहीं आएगा और यहाँ पर third option पर देख रहे है hold all comments for review तो यहाँ पर कोई भी comment आपको लोग करेंगे तो वो पहले review होगा उसके बाद आपको वहाँ पर सो होगा उसके बाद यहाँ पर देखिए नीच अगर कोई करता है तो आपको दीखे तो आपको यहाँ पर first बाला और all comment पर करके यहाँ पर करना है उसके बाद यहाँ पर देखिए उसके बाद आपको क्या करना है कि देखिए यहाँ पर cancel का एक option है और save का option है उसके बाद आपको save पर इस तरह क्लिक करना है save पे click करने के बाद ये देखिए आपका ये save हो गया है setting save हो गया है इसी तरह आप अपना channel का comment all comment को allow कर सकते हैं तो इसी तरह आप अपना comments का setting कर सकते हैं अपने हिसाब से जो आपको अच्छा लगता है जो भी वो आप select करके save कर सकते हैं allow comments पर करेंगे तो कोई भी लोग आपका channel पर comments करेंगे तो आपको तूरन दिखाए देदेगा उसके अलाबा आपका channel पर अगर कोई खराब comment करता है तो वो आपको आपका ओर्येंस भी नहीं देख पाएंगे आप भी नहीं देख पाईएगा तो इसी तरह आप अपना channel पर setting कर सकते हैं comment अपने हिसाब से set कर सकते कोई भी लोग अगर आपका channel पर comment करेंगा तो आपको तूरन दिखाए भी देदेगा अगर आपका channel पर कोई सो हो जाएगा और लास्ट में आप अगर अपना channel का कोई भी सभी comments को हाइट करना चाहते हैं कोई comment किसी को ना दिखें तो भी आप कर सकते हैं तो आपके लिए वीडियो helpful रहेगी इस वीडियो में इतना ही वीडियो कैसे लाग comment करके जरूर बताए और किसी topic पर आप वीडियो चाहते हैं तो भी comment box में बता सकते हैं आपको उसी topic पर वीडियो मिल जाएगी तो फिर मिलते हैं next वीडियो में तब तक लिए thank you